दोस्तों अगर आप एक बिजनेसमैन हैं, आप दोस्तों एक एंटरप्रेन्योर है, आपके पास भी दोस्तों कोई फिजिकल प्रोडक्ट है, अपने फिजिकल प्रोडक्ट को आप ऑनलाइन बेचना चाहते हैं, अपने फिजिकल प्रोडक्ट को ऑनलाइन बेच के आप रेवेन्यू जनरेट करना चाहते हैं और उसके लिए दोस्तों आप meesho के ऊपर अपना एक सेलर अकाउंट बनाना चाहते हैं और ये सीखना चाहते हैं कि meesho के ऊपर अपना एक सेलर अकाउंट बना के अपने प्रोडक्ट को आप meesho के थ्रू कैसे बेच सकते हैं, तो आज का ये वाला वीडियो आप सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राहुल, मैं हूं एक digital marketing expert, founder of Voxmediasolutions.com and आज के इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी लोगों को बताऊंगा कि किस प्रकार से step by step आप भी अपना meesho का एक सेलर अकाउंट बना सकते हैं और किस प्रकार से अपने प्रोडक्ट को आप meesho के थ्रू ऑनलाइन बेच के पैसा कमा सकते हैं। देखिए दोस्तों, आज का ये वाला वीडियो मैं तीन स्टेप में कंप्लीट करूंगा। सबसे पहले स्टेप में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप meesho के ऊपर अपना प्रोडक्ट बेचना चाहते हैं तो सबसे पहले आपके पास कौन-कौन सी रिक्वायरमेंट्स है जिनको आपको कंप्लीट करना पड़ेगा। दूसरे स्टेप में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि आप meesho के ऊपर अगर अपना प्रोडक्ट बेचना चाहते हैं तो meesho के ऊपर आप अपना सेलर अकाउंट कैसे बना सकते हैं, वो भी दोस्तों अगले 10 से 15 मिनट में। और तीसरे स्टेप में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा, कुछ ऐसे टिप्स दूंगा जिनका इस्तेमाल करके आप अपने ऑर्डर्स को इंक्रीज कर सकते हैं और अपने बिजनेस को आप meesho के माध्यम से ग्रो कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप भी एक एंटरप्रेन्योर है, बिजनेसमैन है, आपके पास कोई प्रोडक्ट है, अपना meesho का सेलर अकाउंट बना के आप उसको ऑनलाइन बेचना चाहते हैं, अपने बिजनेस को ग्रो करना चाहते हैं, ये सब कुछ आप सीखना चाहते हैं, तो आज का वीडियो आप सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। वीडियो को एंड तक जरूर देखना। पहली बार अगर आप चैनल पे है, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को जरूर प्रेस करना और इसी प्रकार के वीडियोस आपको मिलते रहेंगे, आप लगातार देखते रहना, सीखते रहना। चलिए दोस्तों अब शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की।
ओके, तो यहाँ पे अभी आप दोस्तों देख सकते हैं मैं अपने लैपटॉप पीसी की स्क्रीन पे आ चुका हूँ एंड अब आप meesho के सेलर कैसे बन सकते हैं वो मैं आपको यहाँ पे practical step by step explain करने वाला हूँ, समझाने वाला हूँ। तो आप वीडियो को एंड तक देखना और जिस तरीके से मैं यहाँ पे अकाउंट बनाने का पूरा प्रोसेस करता हूँ वो आप फॉलो करना ताकि आप भी अपना अकाउंट ईजिली meesho के ऊपर क्रिएट कर पाएं एंड जो भी आपके प्रोडक्ट वगैरह हैं उनको आप सेल करके अपने बिजनेस को ग्रो कर पाएं। तो देखिए सबसे पहले हम चलते हैं सबसे पहले स्टेप पे कि अगर आप meesho का एक सेलर अकाउंट बनाना चाहते हैं दोस्तों तो उसके लिए कौन-कौन सी रिक्वायरमेंट्स होती हैं। देखिए सबसे पहले अगर आप चाहो तो Google पे जा सकते हो एंड यहाँ पे आप टाइप कर सकते हो meesho seller account requirements और सिंपली आप सर्च बटन पे क्लिक कर सकते हो। अब यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं how to sell on Meesho करके आपके पास एक लिंक आएगा, तो सिंपली आपको लिंक के ऊपर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप यहाँ पे लिंक पे क्लिक करोगे, आप थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आपको देखिए इसकी पूरी डिटेल मिल रही है कि आपको अगर meesho के सेलर बनना है तो आपको कौन-कौन सी चीजों की रिक्वायरमेंट होगी। जैसे सबसे पहले आपको एक मोबाइल नंबर चाहिए होगा, एक ईमेल आईडी चाहिए होगी। और मोबाइल नंबर ईमेल आईडी क्यों चाहिए होती है, क्योंकि अगर आप कभी भी कोई अकाउंट लॉग इन करते हैं या फिर नया अकाउंट बनाते हैं तो रजिस्ट्रेशन या डेटा आपका होना चाहिए, तो इसलिए मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी चाहिए होगा। एंड उसके अलावा दोस्तों आपके पास एक जीएसटी नंबर होना चाहिए। जीएसटी नंबर उनके लिए होना चाहिए जो जीएसटी सेलर बनना चाहते हैं। आपके पास एक एनरोलमेंट आईडी होनी चाहिए। एंड उसके अलावा अगर आप नॉन जीएसटी पर्सन है, मतलब आप बुक्स वगैरह सेल करना चाहते हैं तो बिना जीएसटी भी आप बेच सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आपके पास एक एक्टिव बैंक अकाउंट होना चाहिए एंड वही बैंक अकाउंट होना चाहिए आपके पास जो जीएसटी के अंदर आपने ऐड कर रखा है, मतलब एक करंट अकाउंट हो गया ये समझ लो आप, ठीक है। तो ये सब चीज़ों की रिक्वायरमेंट है आपके पास। अगर ये सब चीज़ें आपके पास ऑलरेडी हैं तो फिर आप meesho के जो सेलर है वो बड़ी आसानी से बन सकते हैं। तो I think दोस्तों पहला स्टेप आपको समझ में आ गया होगा। पहले स्टेप के अंदर मैंने आपको बोला था कि मैं आपको रिक्वायरमेंट्स बताऊंगा, कौन-कौन सी रिक्वायरमेंट है जिनको आपको कंप्लीट करना है। तो I think जो रिक्वायरमेंट थी वो आपको समझ में आ गई। अब दोस्तों हम यहाँ पे बात करते हैं आ, दूसरे स्टेप की तरफ चलते हैं। दूसरा स्टेप दोस्तों रहेगा हमारा कि हम अगर meesho के ऊपर अपने प्रोडक्ट को बेचना चाहते हैं तो meesho का जो सेलर अकाउंट है वो हम कैसे बना सकते हैं और उसके लिए कौन-कौन से स्टेप्स कंप्लीट करने पड़ेंगे वो हम जानेंगे यहाँ पे। तो देखिए सबसे पहले आपको जाना है दोस्तों वापस से Google पे एंड यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दोबारा से टाइप करना है meesho seller registration, ठीक है, meesho seller registration टाइप करना और सिंपली आपको सर्च बटन पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप यहाँ पे सर्च करेंगे, देखिए यहाँ पे आपके सामने ऑप्शन आ गया how to sell on Meesho या how to register on Meesho sign up. तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे सबसे पहले लिंक पे और जैसे दोस्तों आप लिंक पे क्लिक करेंगे यहाँ पे देखिए आपके पास ऑप्शन आ चुका है how to sell on Meesho. And यहाँ पे देखिए दोस्तों आपके पास सिंपली एंट्री और मोबाइल नंबर और स्टार्ट सेलिंग का जो बटन है वो दिख रहा है। दूसरा बटन यहाँ पे आपको दिख रहा है स्टार्ट सेलिंग वाला। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, स्टार्ट सेलिंग बटन के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे दोस्तों आप स्टार्ट सेलिंग बटन पे क्लिक करेंगे, अब देखिए यहाँ पे आ चुका है वेलकम टू meesho. और सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा दोस्तों, आपको एक नंबर डालना पड़ेगा जिसको बोलते हैं मोबाइल नंबर। तो सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर डालना पड़ेगा दोस्तों आपको एक मोबाइल नंबर जिसपे आपका जाएगा ओटीपी। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं मैंने अपना जो नंबर है वो डाल दिया है। नंबर डालने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है, सिंपली सेंड ओटीपी के ऊपर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप सेंड ओटीपी के ऊपर क्लिक करेंगे, अब आपके सामने देखिए meesho का जो ओटीपी है वो आ चुका होगा। तो यहाँ पे दोस्तों मैं देखिए ओटीपी मेरे पास आ चुका है, वो ओटीपी मैं एंटर कर देता हूँ। ओटीपी एंटर करने के बाद दोस्तों अब आपको क्या पूछ रहा है, अब आपको पूछ रहा है यहाँ पे आपका एक मेल आईडी। तो मैं क्या करता हूँ दोस्तों, मेरे पास जो भी मेल आईडीज होगी उनमें से मैं एक मेल आईडी यहाँ पे डाल देता हूँ। एंड हमेशा ध्यान रखना दोस्तों, जो भी मेल आईडी है आपकी वो हमेशा एक्टिव मेल आईडी होनी चाहिए। तो ठीक है, मैं यहाँ पे एक मेल आईडी डाल देता हूँ, ठीक है। ओके, तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मैंने मेल आईडी डाल दिया। मेल आईडी डालने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, एक आपको यहाँ पे पासवर्ड सेटअप करना है।
तो देखिए दोस्तों यहाँ पे मैं पासवर्ड भी सेटअप कर देता हूँ। और पासवर्ड सेटअप करने के बाद दोस्तों अगर आप चाहें तो ये जो पासवर्ड है आप इस पासवर्ड को कॉपी कर लीजिएगा एंड यहाँ पे आपको साइड में आपका पासवर्ड डाल लेना ताकि आप इस पासवर्ड को भूल नहीं जाए। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, नीचे स्क्रॉल डाउन करना है एंड यहाँ पे देखिए I want to review important updates on WhatsApp, तो आप इसको इनेबल कर सकते हैं, जिससे क्या होगा कोई भी meesho से आ, का जो सेलर है उससे रिलेटेड कोई अपडेट आएगा तो वो डायरेक्ट आपके व्हाट्सएप पे आ जाएगा। अब मैं क्या करता हूँ दोस्तों यहाँ पे क्रिएट अकाउंट के ऊपर जस्ट क्लिक कर देता हूँ। जैसे दोस्तों आप क्रिएट अकाउंट के ऊपर क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ पे आपका जो पहला स्टेप था, मतलब जो रजिस्ट्रेशन का पहला प्रोसेस था वो कंप्लीट हो चुका है। अब दोस्तों आ चुका है आपका meesho seller बनने का दूसरा स्टेप, जिसमें आपको टैक्स डिटेल डालनी पड़ेगी। फिर तीसरा आएगा पिकअप एड्रेस और bank details and supply details. तो इनको हम देखिए जितना हो सकेगा हम उनको पूरा कर लेते हैं। तो देखिए सबसे पहले दोस्तों आपके पास यहाँ पे आ चुका है एनरोलमेंट आईडी, ठीक है, for non GST sellers, for non GST sellers. तो अगर आप जीएसटी सेलर नहीं बनना चाहते तो यहाँ पे देखिए आपको एनरोलमेंट आईडी क्रिएट करनी पड़ेगी। और दोस्तों अगर आपके पास जीएसटी नंबर है तो आप यहाँ पे जीएसटी नंबर भी एंटर कर सकते हैं। तो अगर आपके पास जीएसटी नंबर है तो जीएसटी नंबर ही ऐड करना और उनको वेरीफाई कर लेना। अगर दोस्तों आपके पास जीएसटी नंबर भी नहीं है और बिना जीएसटी के अभी आप अपना अकाउंट क्रिएट करना चाहते हैं तो देखिए यहाँ पे आपके पास एक और ऑप्शन है, I will provide details later. तो अभी दोस्तों मेरे पास ये दोनों चीजें नहीं है, वैसे जीएसटी मेरे पास है बट ये नहीं है मेरे पास। तो मैं क्या करूंगा दोस्तों इसको भी स्किप कर दूंगा, because मेरा जो जीएसटी नंबर है उससे मैंने ऑलरेडी meesho का अकाउंट बना रखा है। तो अगर मैं वापस से यहाँ पे अपनी जीएसटी डाल दूंगा तो मेरा अकाउंट हो सकता है पुराना वाला डिस्क्वालीफाइड हो जाए, तो इसलिए मैं यहाँ पे जीएसटी नंबर नहीं डाल रहा हूँ। बट आपको अगर जीएसटी नंबर है तो यहाँ पे डालना है और यहाँ पे सिंपली वेरीफाई करना है और वेरीफाई हो जाएगा आपका जीएसटी नंबर। उसके बाद दोस्तों दोबारा से आपको कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना पड़ेगा। जैसे दोस्तों आप कंटिन्यू बटन पे क्लिक करोगे आपका जो पहला स्टेप था टैक्स डिटेल्स वाला वो कंप्लीट हो गया। अब दोस्तों हमारे पास दूसरा डिटेल्स ओपन आएगा। देखिए दूसरा डिटेल्स आ गया है यहाँ पे एंड टैक्स डिटेल्स हमारी कंप्लीट हो गई। अब हमारे पास आएगा दोस्तों पिकअप डिटेल्स, ठीक है, तो इनको हम कंप्लीट कर लेते हैं। उससे पहले दोस्तों आपके पास यहाँ पे देखिए डैशबोर्ड ओपन हो चुका है, जो भी आपका meesho डैशबोर्ड है वो आपके सामने ओपन हो चुका है। बट उससे पहले हम यहाँ पे इनको कंप्लीट करेंगे। तो देखिए टैक्स डिटेल्स हम कंप्लीट कर चुके हैं। अब वापस से यहाँ पे आपको कंप्लीट नाउ का ऑप्शन दिख रहा होगा, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे दोस्तों आप कंप्लीट नाउ पे क्लिक करते हैं, अब देखिए यहाँ पे दोस्तों आपकी जो अकाउंट डिटेल्स है उनको कंप्लीट करने का ऑप्शन आ चुका है। सबसे पहले तो देखिए दोस्तों अगर आप यहाँ पे डैशबोर्ड खुल चुका है, इस डैशबोर्ड को अगर आप रियल में यूज करना चाहते हैं तो आपके पास ये डिटेल्स होनी चाहिए। एनरोलमेंट आईडी अगर आपके पास नहीं है तो देखिए यहाँ पे आप इंडियन गवर्नमेंट की वेबसाइट पे जा सकते हो एंड इंडियन गवर्नमेंट की वेबसाइट पे जाके आप यहाँ पे देखिए आपकी जो एनरोलमेंट आईडी है वो आप बनवा सकते हो। जैसे यहाँ पे apply to sign up for e commerce operators and process पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपका देखिए पूरी डिटेल्स जैसे पैन कार्ड नंबर डालना है, आपका देखिए परमानेंट पैन कार्ड जो है नंबर, अकाउंट नंबर वो डालना है। इसके अलावा आपकी email आईडी, फ़ोन नंबर डालना है, ऑपरेशन सेलेक्ट करना है आपको कि कहाँ से स्टेट से आप ऑपरेट कर रहे हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ईमेल आईडी डालनी है, मोबाइल नंबर डालना है एंड यहाँ पे आपका एड्रेस पूरा का पूरा डालना है। एंड उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको जो गुड्स एंड सर्विसेज है वो चूज करनी है, प्रोसेस पे क्लिक करना है और उसके बाद वेरिफिकेशन के साथ साथ आपका जो एनरोलमेंट आईडी है वो बन जाएगा। एंड इसके अलावा आपके पास एक और ऑप्शन है कि आप अपना जीएसटी नंबर है तो वो डाल दीजिए। जीएसटी नंबर नहीं है तो जीएसटी नंबर भी आप देखिए यहाँ पे अप्लाई now button पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए ऑटोमेटिकली जो है जीएसटी नंबर आप यहाँ से ले सकते हैं। स्टार्ट रजिस्ट्रेशन का जो प्रोसेस है वो आ चुका है, जहां से आप जो है जीएसटी ले सकते हैं। तो ये दोनों चीजें आपके पास होनी चाहिए। अगर ये दोनों चीजें नहीं है तो आप यहाँ पे देखिए आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं। ये दोनों चीजें अगर आपके पास हैं तो एक अप्लाई करना और उसके बाद देखिए पिकअप एड्रेस। पिकअप एड्रेस का मतलब है कि जहां पे आप अपना प्रोडक्ट meesho को देना चाहते हैं, जिस जगह पे आपके पास meesho का स्टोर है या फिर meesho का एक ऑफिस है, उसके आसपास की लोकेशन आप चूज करना ताकि इजीली जो meesho का बंदा है वो आपके पास आ जाए और आपका जो सामान है वो लेके चला जाए। इसके अलावा बैंक डिटेल्स, बैंक डिटेल्स में देखिए दोस्तों आपके पास कोई भी बैंक अकाउंट है, चाहे सेविंग है, करंट है, कोई भी है, कोई इशू नहीं है, तो आप उस बैंक डिटेल्स को यहाँ पे डालना। और उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सप्लाई डिटेल्स भी डालनी पड़ेगी, मतलब आपके बारे में थोड़ी बहुत जानकारी जो भी यहाँ पे पूछेगा वो आपको डालनी पड़ेगी। अगर ये सारी चीज़ आप कंप्लीट कर लेते हो आप तो आप meesho का एक सेलर अकाउंट ईजिली बना सकते हैं। वैसे अभी भी आपका जो meesho का सेलर डैशबोर्ड है वो तो अब आपके पास यहाँ पे देख सकते हैं पूरी तरह से ओपन हो चुका है। अगर आपको इस डैशबोर्ड के बारे में नहीं पता तो मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूं। यहाँ पे देखिए जैसे आप होम पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए आप प्रोडक्ट अपलोड करना स्टार्ट कर सकते हैं, गेट योर फर्स्ट ऑर्डर. यहाँ पे देखिए सारी डिटेल्स आपको दी जाती है, जितने भी ऑर्डर्स आते हैं यहाँ पे ऑर्डर्स आपको दिखेंगे, जैसे होल्ड पे कितने ऑर्डर्स है, पेंडिंग कितने हैं, रेडी टू शिप कितने हैं, कितने शिप हो चुके हैं, कैंसिल ऑर्डर्स कितने हैं। इसके अलावा जो रिटर्न ऑर्डर्स है वो यहाँ पे आपको दिखेंगे एंड जितनी भी आपकी प्राइसिंग वगैरह है उस प्राइसिंग को आप यहाँ पे डिसाइड कर सकते हैं। इन्वेंट्री आपको यहाँ पे डिसाइड करनी पड़ेगी कि, कि कितनी इन्वेंट्री आपके पास है और कितनी इन्वेंट्री नहीं है। उसके अलावा देखिए कैटलॉग अपलोड्स का ऑप्शन भी आपके पास आता है, अगर आप चाहो कि कैटलॉग अपलोड करना है तो आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हो। इसके अलावा देखिए इमेज बल्क अपलोडर, बल्क में आप इमेजेस अपलोड कर सकते हो। यहाँ पे आपके जो भी पेमेंट्स वगैरह आएंगे वो सभी पेमेंट्स वगैरह ऑप्शन यहाँ पे आप देख सकते हो। तो ये पूरा का पूरा देखिए दोस्तों आपके पास एक meesho का सेलर अकाउंट आता है या डैशबोर्ड आता है जिसको आप यूज कर सकते हैं जब आप यहाँ पे सेल करना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो I think दोस्तों आपको डाउट्स क्लियर हो चुके होंगे, बट ये जो प्रोसेस है वो तो आपको कंप्लीट करना ही पड़ेगा। अब दोस्तों हम तीसरे स्टेप पर चलते हैं और तीसरे स्टेप के अंदर मैं आपको कुछ ऐसे टिप्स देना चाहूंगा जो आपकी सेल को बूस्ट कर सकते हैं, because हम काफी टाइम से meesho के सेलर हैं, हम अमेजोन पे भी बेचते हैं, फ्लिपकार्ट पे भी बेचते हैं, meesho पे भी बेचते हैं, सभी ई कॉमर्स कंपनीज पे बेचते हैं और हमारा खुद का भी ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है। तो हमने देखिए दोस्तों यहाँ पे कुछ चीज़ें नोटिस करी है कि कुछ टाइम से कि कैसे इसका जो सेलर जो सेल है वो बूस्ट होती है। देखिए सबसे पहला तो अगर आप इसकी सेल को बूस्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पे देखिए बूस्ट सेल्स का जो ऑप्शन है वो आपको दिया गया है इसी डैशबोर्ड में।
जहां पे दोस्तों आप क्या कर सकते हो, आप meesho की मदद से आप ऑप्टिमाइजेशन यानी कि आप एडवर्टीजमेंट कर सकते हो अपने प्रोडक्ट्स की। जो भी आपके पास प्रोडक्ट है उस प्रोडक्ट को अगर प्रमोट करना चाहते हैं, उस पर ज़्यादा ऑर्डर्स लेके आना चाहते हैं, तो यहाँ पे देखिए आपको कैंपेन क्रिएट करने का ऑप्शन दिया गया है, जिससे क्या होता है कि आपका अगर ऐड क्रिएट होता है तो वो ऐड आपका meesho के अंदर दिखाई देता है टॉप पोजीशंस पे। जब भी कोई बंदा कीवर्ड डालेगा आपके प्रोडक्ट से रिलेटेड तो वहां पे आपका ऐड चला जाएगा और आपकी सेल ज़्यादा आ सकती है, वहां से चांसेस होते हैं। उसके बाद दोस्तों दूसरा ऑप्शन आता है आपके पास प्रमोशंस का। तो प्रमोशंस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों देखिए आपके पास यहाँ पे अलग-अलग प्रकार के प्रमोशंस ऑप्शन आते हैं, जैसे आप सेल इवेंट्स लगा सकते हो, अपकमिंग है, लाइव है, एक्सपायर्ड हो चुकी है। एंड इसके अलावा देखिए स्मार्ट कॉइन प्रोग्राम के अंदर भी कुछ आपको जो है यहाँ पे कुछ ऑप्शंस दिए जाते हैं। इसके अलावा देखिए दोस्तों आपके पास यहाँ पे प्रोडक्ट ऑप्टिमाइजेशन, ये एक नया ऑप्शन है जिसमें आपके साथ एआई वर्क करेगा एंड ये भी आपकी सेल्स को कुछ बढ़ाने में इंक्रीज करेगा। मतलब इसमें आप जो इमेज रिक्वायर्ड है या फिर जो फील्ड्स रिक्वायर्ड है वो आपको यहाँ पे गाइड किया जाएगा, जिससे आपकी जो सेल है वो थोड़ी बहुत बूस्ट हो सकती है। इसके अलावा दोस्तों अगर आप इसकी सेल को बूस्ट करना चाहते हैं तो मैं आपको ये बोलूंगा कि हमेशा Social media marketing पे फोकस करिए। आप फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे इनके प्रोडक्ट्स की मार्केटिंग करिए और वहां से ट्रैफिक आप अपने सेलर अकाउंट पे पहुंचाने की कोशिश करिए, ताकि जिन लोगों को आपके प्रोडक्ट्स की रिक्वायरमेंट है वो आप तक पहुंच सके और आप अपनी सेल को बूस्ट कर सकें। ठीक है, अगर इनसे रिलेटेड कोई भी आपको डाउट्स है, कोई कंफ्यूजन है, या दोस्तों अगर आप एक सेलर अकाउंट बनाना चाहते हैं meesho का, या फिर आप इसकी मार्केटिंग करवाना चाहते हैं अपने प्रोडक्ट्स की, तो आप हमारी टीम के साथ भी कनेक्ट हो सकते हैं। हमारे कुछ सर्विस चार्जेस हैं जिनको देने के बाद आप meesho का सेलर अकाउंट भी बनवा सकते हो, लिस्टिंग की भी करवा सकते हो एंड इसके अलावा आप मार्केटिंग सर्विसेज भी ले सकते हो।
तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आज का वीडियो आपने पूरा देखा होगा और दोस्तों आपने step by step ये भी सीख लिया होगा कि किस प्रकार से आप meesho का अपना एक सेलर अकाउंट बना सकते हैं, कौन-कौन से रिक्वायरमेंट्स है उनको आपको कैसे कंप्लीट करनी है। इसके अलावा दोस्तों आपने कुछ टिप्स भी जान लिए होंगे जिनका इस्तेमाल करके अपने आप ऑर्डर्स को इंक्रीज कर सकते हैं। अगर दोस्तों आज का ये वीडियो आपने पूरा देखा है, अभी भी आपको कोई डाउट्स है, कोई कंफ्यूजन है, प्लीज कमेंट करना, मैं और मेरी टीम आपको रिप्लाई देने की जरूर कोशिश करेंगे। इसके अलावा दोस्तों अगर आज का वीडियो आपने पूरा देखा है, कमेंट में जाके full video जरूर टाइप करना है। एंड इसी प्रकार के और वीडियोस आप लगातार देखना चाहते हैं, आप digital marketing, blogging, affiliate marketing, drop shipping, reselling free में सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को प्रेस करना, ताकि इसी प्रकार के और वीडियोस आपको लगातार मिलते रहें, आप देखते रहें, सीखते रहें और पैसे कमाते रहें। आज की इस वीडियो को पूरा देखने के लिए, मुझे और मेरे चैनल को सपोर्ट और सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी लोगों का मेरे दिल से बहुत-बहुत धन्यवाद।